गुडंबा पुलिस ने 25,000 के इनामी बदमाश को पैर में गोली मार कर दबोचा योगी सरकार की दुबारा शपत लेने से पहले ही लखनव उत्तरी पुलिस ने बड़ा गुडवर्क कर दी सलामी ADCP उत्री प्राचु सिंग, S.P. सुनील शर्मा के नेतरत्व में गुडंबा पुलिस वा क्राइम ब्रांच को मिली बड़ी सफलता एक वर्ष पहले, कोई गुडंबा थाना शेत्र के अंजनी ज्वैलर्स में लूट कर सुनार को गोली मार कर घायल करने का आरोपी मोनू मुढधेड में खायल 25,000 के इनावी बदमाश को क्राइम ब्रांच टीम S.H.O. अली गंज धर्वेंद्र यादव, S.H.O. गुडंबा, सतीश चंद्र साहू के साथ क्राइम टीम गुडंबा के S.I. मारूफ आलम हेट कॉन स्टेबल अश्वनी दिक्षित हेट कॉन स्टेबल अवधेश गिरी की कही एहम भूमी का क्या एतिहास रहे हैं अपराद के जाती है वहाँ पर इंस्पेक्टर अलिगंज अपने पोर्स के साथ चेकिंग कर रहे हैं और उसके उसी समय एक मोटर साइकल जो काफी तेजी सायर उनको रोपने हो कहा गया तो ततकाल बाएं तरफ कर भागने लगा के द्वारा पुलिस पार्टी पर फाइरिंग की गई आत्मर अक्षाप जो पुलिस के द्वारा भी जवाबी फायर किया गया और उसके बाद उगेर पड़ा और जब उसके पास गया यह लोग तो इसको शिनाक तो जो है मोनू सन आफ बड़े लाल के रूप में हुआ जो क में उनके द्वारा एक जुलेरी शॉप में लूप कारीद करने के परयास किया गया था और जब भागने से उनको रोका गया तो के द्वारा जानदेवा फायरी की लिए जिसने प्रेक्टी जो है बहुत सीजिस की घायल हो गये थे और काफी चर्चित मौमना रहा इन जो है से भी अपरात कारीद कर चुके हैं और करीब 6-7 मुकदमे तक इसके हम लोग को गयात हुआ पूरा क्राइम हिस्ट्री इसके साथ कोई और भी था नहीं अभी प्रकाश में नहीं आया एक ही विक्ती थे इसके पीछे कोई और वाइक रहा हो पालो कुस्ताश के बादेवाद डिस